बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Camping travelling first aid kit के पार्ट 2 के अंदर में हम आपको welcome कहते हैं। पहले पार्ट में हमने वुंड्स मैनेजमेंट और स्किन प्रॉब्लम को डिस्कस किया था। इस वाले पार्ट के अंदर में हम जो जो इमरजेंसी के अंदर मेडिसिन हमें चाहिए होती हैं मुख्तलिफ बीमारियों में, उसको हम डिस्कस करेंगे। तो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी बात कि ये जो मेडिसिन है ये मैंने अपने कुछ मेडिकल के फ्रेंड्स से, कुछ डॉक्टर्स के मशवरों से और कुछ अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से जो है वो ये मैंने मेडिसिन की लिस्ट जो है वो बनाई है। आप अपने डॉक्टर्स के मशवरे से, फार्मासिस्ट के मशवरे से इनको आप जो है वो चेंज कर सकते हैं। अगर आपको किसी चीज़ से एलर्जी है, किसी आपको मेडिसिन से प्रॉब्लम है, तो आप उसको जो है वो अपने हिसाब से देख सकते हैं। लेकिन कुछ जो कैटेगरीज हैं वो कॉमन है, वो मैंने इसके अंदर में जो है वो डिस्क्राइब कर दी है कि क्या क्या जो है वो प्रॉब्लम्स उसके अंदर वहाँ पे आ सकती हैं। जो कॉमन हमारे पास में वहाँ प्रॉब्लम आती है वो 3-4 किस्म की होती है। एक हमारे पास में जो है वो इन्फेक्शन हो सकती है आपको, एक आपको जो है वो खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, बुखार, ये जो कॉमन प्रॉब्लम्स आती हैं वो हो सकती है। कुछ इसके अंदर में जो है वो डायरिया है, वॉमिट है, स्टमक है, ये प्रॉब्लम हो सकती है। और एक जो आखिर में हम डिस्कस करेंगे वीडियो के आखिर में, जो माउंटेन सिकनेस की जो है वो प्रॉब्लम है उसको कैसे डील किया जाएगा। तो शुरू करते हैं वीडियो। हमारे पास इसमें हमने क्या किया है कि जो मेडिसिन हैं इनको डिफरेंट कैटेगरीज के अंदर में हमने डिवाइड कर दिया। हमने इस तरह से जिप लॉक बैग बनाए हैं मैंने, और इन जिप लॉक बैग्स के अंदर में हर एक मेडिसिन को सेपरेट कर दिया। यानी एक के अंदर में मैंने एसिडिटी की मेडिसिन रख दी हैं, एक के अंदर मैंने जो है वो पेन्स की रख दी हैं, एक के अंदर इसी तरह से जो है वो फीवर की रख दी है, ताकि मुझे इमरजेंसी के अंदर में जो है वो मेडिसिन को ढूंढना ना पड़े। तो ये आप इस तरह से कर सकते हैं। तो हम शुरू करते हैं। सबसे पहले जो एक प्रॉब्लम हमें अक्सर आती है वो इन्फेक्शन आती है। कान के अंदर इन्फेक्शन हो जाती है, नाक के अंदर इन्फेक्शन हो जाती है और आंख के अंदर इन्फेक्शन हो जाती है। इसके लिए मुख्तलिफ किस्म की जो है वो मार्केट्स के अंदर में जो है वो फार्मेसी पे इसके जो मेडिसिन हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे जो है वो एक दी है बेटनीसोल एन। बेटनीसोल एन ड्रॉप्स जो है ये एक ही ड्रॉप ये तीनों काम करता है। अगर आपके कान में कोई इन्फेक्शन हो गई, आपके जो है वो नाक में हो गई, आपके जो है वो आंख में हो गई है, तो ये इन तीनों के लिए जो है ये बेटनीसोल जो है वो एन का ड्रॉप्स जो है वो इस्तेमाल होता है। बाज़ आप स्विमिंग वगैरह करते हैं तो कान में पानी चला जाता है, गंदा पानी, उससे आपको जो है वो इन्फेक्शन हो जाती है या आंख में हो जाती है, तो उनके लिए ये वाला बहुत अच्छी जो है वो मेडिसिन है। इसके अलावा जो मेन हमारे पास में प्रॉब्लम आता है और जो तकरीबन 80% टू 90% लोगों का प्रॉब्लम ट्रैवलिंग के दौरान होगा, आपका नहीं होगा तो आपके कुलीग्स का होगा, किसी और का होगा, आपको ये देखने में मिलेगा, वो है कॉमन कोल्ड, फ्लू, फीवर, खांसी, पेन, इन्फ्लेमेशन। इसके लिए जो हमने मेडिसिन हैं वो हमने सेपरेट कर दी हैं। इसके लिए सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं एवल मेडिसिन है, एंटी हिस्टामाइन मेडिसिन है, ये एंटी एलर्जिक है। ये जो है वो आपके अगर इचनेस हो जाती है, आपका रनी नोज है, आपको स्नीजिंग है, आपका इची आइज है, मोशन सिकनेस है, नोजिया है, वॉमिटिंग है, और इसके अलावा कोई मेडिसिन से एलर्जी अगर आपको हो गई है, या आपका नाक बंद हो गया हुआ है, या जिस्म में खारिश हो गई है, या किसी कीड़े ने काट लिया है, स्किन पर रैश हो गए, उसके लिए ये अच्छी एक मेडिसिन है। स्पेशली अगर आपको कोई कीड़ा वगैरह काट ले तो आप जो है वो इसको एवल जो है वो मेडिसिन को यूज़ करेंगे। लेकिन ये दिन में आपने सिर्फ जो है वो एक टाइम पे ही यूज़ करना है। इससे नींद आती है और इसको खाने के बाद जो ड्राइविंग है वो ठीक नहीं रहेगी, वो कभी भी आपको फिर नींद आ सकती है।
इसके बाद है जी ब्रूफिन, इसके अंदर आइब्रूफिन है, ये 600 mg और 400 mg, ये दो मैंने इसके अंदर में रखी हुई है। ये जो मेडिसिन है ये आपकी जो है इन्फ्लेमेशन, जिसम में किसी जगह पे अगर सूजन हो जाती है आपको जो है, और स्टिंग बाइट है, आपको किसी ने कीड़े ने काट लिया है, और इसके अलावा जो है वो उसकी जो है आपको फीवर हो गया, बुखार है, आपको कोई पेन है, हेडेक है, माइग्रेन का प्रॉब्लम आपको आ गया, कोई डेंटल का पेन है, तो उसके लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं। यानी ये वो पेन किलर है आइब्रूफिन जो जिस्म के अंदर में दर्द पेन के लिए, और अगर साथ में सूजन हो रही है तो उसके लिए आप इस्तेमाल करेंगे। जैसे आपको कोई चोट लग जाती है और साथ में वो चीज़ वो जगह सूज जाती है तो वहाँ पर आप आइब्रूफिन यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा जी कोल्ड्रेक्स, कोल्ड्रेक्स जैसे कि नाम से ही आपको पता चल रहा है कि ये जो टैबलेट्स हैं ये फीवर के लिए है, आपको वाटरी आइज़ के लिए है, इची आइज़ के लिए है, नोज थ्रोट और स्किन की जो इन्फेक्शन है उसके लिए है, खांसी के लिए है, रनिंग नोज है और छींकें आ रही हैं, कोई कॉमन कोल्ड है, उसके लिए आप ये वाली जो है वो मेडिसिन इस्तेमाल कर सकते हैं, कोल्ड्रेक्स। इन सब के अंदर क्या क्या साल्ट है ये मेरी वेबसाइट के ऊपर में मैंने वहाँ पे डिटेल लिख दी है कि कौन कौन से साल्ट हैं इसके अंदर में, कौन कौन सा कॉम्बिनेशन है, कैसे जो है वो इसको जो है वो किन किन जगह पे यूज़ करनी है, आप मेरी वेबसाइट पर भी जाके देख सकते हैं। इसके बाद हमारे पास में डिक्लोफेनिक जेल है, ये बहुत अच्छा जेल है। अगर किसी जगह के ऊपर में कोई चोट लग जाती है, कोई स्वेलिंग हो जाती है, तो पेन हो रही है, वहाँ पे आप इसको पेन को ख़त्म करने के लिए, स्वेलिंग को कम करने के लिए आप इसको इस आइंटमेंट को जो है वो वहाँ पे इस्तेमाल करेंगे। तो अच्छी आइंटमेंट है ये वाली जो है डिक्लोरान जेल जो है। इसके बाद मेरी सबसे जो फेवरेट है वो है डेक्लोरान डिस्प्लेट। डिस्प्लेट क्या करती है कि ये जो है डेक्लोरान टैबलेट है और डेक्लोरान सोडियम है बेसिकली, सॉरी डेक्लोफेनिक एसिड है इसके अंदर में, और ये पानी के अंदर में डालते हैं। पानी में डालने के बाद में इसको जो है ना आप समझें कि ये अल्लाह के शुक्र फजल से जादू का असर रखती है। कोई भी पेन अगर हो रही है ना उसके अंदर में विद इन आप कह सकते हैं कि 10 to 15 minutes जो है वो आ जाता है। लेकिन आप इसको जो है वो ज़्यादा यूज़ ना करें। मैं इसको ज़्यादा यूज़ करता हूँ क्योंकि मुझे किसी और मेडिसिन से जो है वो अब जो है वो आराम नहीं आता जब तक मैं ये ना खाऊँ। तो लेकिन बहुत अच्छी है और मुझे माइग्रेन का प्रॉब्लम रहता था और उसके अंदर मैं डिफरेंट मेडिसिन खाई हैं, लेकिन ये अल्हम्दुलिल्लाह बहुत जो है वो अच्छी मेडिसिन है। इसके बाद में हमारे पास में है जी no spa fort. I don't know कि आपको सही से नज़र आ रहा होगा कि नहीं, लेकिन ये मेडिसिन है नो स्पा फोर्ट के नाम से। नो स्पा फोर्ट क्या करती है जी, ये जी पेन किलर है। अगर आपके पेट में पेन हो रही है, आपको स्टमक में है, आपके गाल ब्लैडर में है, आपका किडनी में है, पेशाब की नाली में कोई ऐसा सीवियर किस्म की जो है वो पेन आपको होना शुरू हो जाती है जो कि इमरजेंसी के अंदर में जो है वो हॉस्पिटल वगैरह दूर है, तो वहाँ पे आप इस टैबलेट का जो है वो यूज़ कर सकते हैं। नॉर्मल पेन में जो है वो आप यूज़ ना करें। मेरे पास आप देखेंगे कि डिफरेंट टाइप की पेन्स किलर मौजूद है, लेकिन उसको हर जगह के ऊपर में हर मेडिसिन को इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। उसके लिए आपको थोड़ा सा जो है वो किसी फार्मासिस्ट के साथ में, अपने डॉक्टर के साथ में, या जो first aid की जो ट्रेनिंग्स है उसमें आपको थोड़ा सा देखना पड़ेगा।
इसके बाद जी पैनाडोल CF, ये एक अच्छी चीज़ निकाल दी पैनाडोल ने। ओवर the counter drugs हैं ये जी, जो कि आप बिना झिझक जो है वो मांग सकते हैं। खैर ये तो सारी मेडिसिन किसी भी फार्मेसी पे जाए और यहाँ पे पाकिस्तान में नाम ले तो वो आपको दे देगा। यहाँ पे ओवर the counter तो कोई कंसेप्ट ही नहीं है। बाहर की कंट्री में ओवर the counter वो चीज़ें हैं, वो मेडिसिन है जो कि आप डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के बगैर भी ले सकते हैं। तो ये पैनाडोल CF है, CF cold and flu. तो अगर आपको जो है वो इन सारी मेडिसिन की समझ नहीं लग रही कि किस टाइम पे क्या मेडिसिन खानी है, तो ये मेडिसिन आप अपने पास रख सकते हैं। पैनाडोल CF ये जो है जी कॉमन कोल्ड के लिए यूज़ होगी, और जो फीवर विद कॉमन कोल्ड है उसके लिए इस्तेमाल हो सकती है ये वाली। फ्लू के लिए आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, अगर आपका नाक बंद है उसके लिए कर सकते हैं, और हेडेक है उसके लिए कर सकते हैं, और आपको छींकें आ रही हैं उसके लिए आप इसको कर सकते हैं, और आंखों में से पानी आ रहा है उसके लिए आप कर सकते हैं। जो कॉमन कोल्ड से जो टेम्परेचर होगा उसके लिए, और जो खांसी नज़ला ज़ुकाम के लिए उसके लिए पैनाडोल CF जो है वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छी टैबलेट है जी। इसके बाद है जी पैनाडोल एक्स्ट्रा। पैनाडोल एक्स्ट्रा के अंदर में पैरासीटामोल प्लस कैफीन। कैफीन आपको पता है कि जैसे चाय के अंदर भी है, उसके से थोड़ी सी जो है वो सुकून आ जाता है जल्दी जो है ना। टी लवर्स को पता होगा कि चाय के साथ में क्या नशा है, तो सेम वही नशा आपको ये प्रोवाइड करेगा। साथ में पेन किलर है, किसी भी जगह पे पेन हो रही है अगर आपको जो है, और हेडेक है, टेंशन की वजह से वो आपको है, माइग्रेन का आधे सर का दर्द आपको जो वो हो रहा है, और कोल्ड है या फ्लू है, और जो है वो आपके दांत में दर्द है, और गला जो है वो हो रहा है, प्लस फीमेल्स की पीरियड्स में अगर पेन है उसके लिए भी आप इसको जो है वो यूज़ कर सकते हैं। तो नॉर्मल हर घर में पैनाडोल जो है वो यूज़ हो रही है। इसी में एक ये फ्लेवर है, ये प्लेन है, बच्चों के लिए भी और जो है वो बड़ों के लिए भी। अगर उन्होंने कैफीन यूज़ नहीं करनी साथ में, और जो है जो कि टी एडिक्ट नहीं है, वो नॉर्मल जो है वो पैनाडोल सेम वही चीज़ ही है, वो ले सकते हैं। इसी में कालपोल है, पैरासिटामोल ही है उसी कंपनी में। बाज़ का जब पैरासिटामोल बंद हो जाती है तो फिर आप ये पैनाडोल सॉरी बंद हो जाती है तो आप कालपोल जो है वो ले सकते हैं। इसके बाद जी है हमारे पास में रेजेक्स टैबलेट। रेजेक्स टैबलेट ये भी एंटी एलर्जिक है, सेम लाइक जैसे एवल एंटी एलर्जिक थी, और सारे जो एंटी एलर्जिक हैं उनके कॉमन ही जो है वो फ़ायदे होते हैं। इनके जो साल्ट्स हैं वो डिफरेंट होते हैं, किसी भी को जो है वो कौन सा साल्ट जो है वो सूट करता है, किसी को कौन सा करता है जो है। ये भी जो है हमारे पास में अगर स्नीजिंग हो रही है, स्टफी नोज है आपका, आईज जो है उसके अंदर में खारिश हो रही है, इचिंग हो रही है, नाक बंद है, खांसी है, साइनस का प्रॉब्लम है, सांस की नाली में कोई प्रॉब्लम है, तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और एंटी एलर्जिक मैंने बताया कि जितनी भी होंगी उससे नींद आएगी, वो खाने के बाद में आप बाइक नहीं चला सकते, किसी भी टाइम पे जो है वो चलाते चलाते सो जाएंगे फिर। तो ये आमतौर पर रात को खाई जाती हैं, लेकिन पैनाडोल CF जैसे है वो आप दिन को भी यूज़ कर सकते हैं। इसके पास बाद हमारे पास जो है वो विक्स वेवरप है, कॉमन यूज़ होता है घरों में, और आपको पता होगा कि ये कोल्ड के लिए जो है वो इस्तेमाल होता है। इससे कोल्ड से जो है वो कफ से रिलीफ देता है, और गले में और जो है वो ब्रोंकियल इरिटेशन अगर आपको हो रही है उससे भी अगर जो है वो मस्कुलर कोई जॉइंट्स पेन है उसके लिए भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इसका बहुत अच्छी चीज़ है, ये आपके पास होनी चाहिए। ये खांसी वगैरह के लिए सीने पे और गले पे, और प्लस अगर आप इसको पाँव के तलवे पे लगाएंगे और सॉक्स पहन के सो जाएंगे तो ये आपको हीट प्रोवाइड करेगा, और जो है ना वो खांसी से और जो है वो फ्लू से आपको इंस्टेंट आराम आएगा।
इसके बाद जी ये मशहूर ज़माना, किसी तारुफ़ का मोहताज नहीं, जौहर जोशांदा जी, फ्लू, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, गले की खराश के लिए इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं और एज अ हर्बल टी भी आप इसको जो है वो यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ तक जो है जी हमारे पास ये cold, flu, fever, cough, pain और इन्फ्लेमेशन की मेडिसिन हैं। इसके बाद में हम जो है वो हमारा थर्ड पार्ट होगा जिसके अंदर हम बाकी मेडिसिन जो है वो डिस्कस करेंगे। तो खुश रहें, खुश रखें, खुशियाँ बांटें, खुशियाँ समेटें। अल्लाह हाफिज़।